Best hidden call recorder for Android 2024 best hidden call recorder for Android Android के लिए ये जो hidden call recorder है, ये आप कहाँ से इस्तेमाल करेंगे, ये आपको कहाँ पर मिलेंगे, वो सारे चीज़ आपको मैं वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। ये कौन सा एप्लीकेशन है, इसके अंदर क्या क्या सेटिंग आपको करना है, वो सारे चीज़ मैं आपको दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपको एप्लीकेशन दिखा देता हूँ। ये जिस एप्लीकेशन की मैं बात कर रहा हूँ, इसी एप्लीकेशन आप लोग इंस्टॉल कर सकते हैं। सबसे पहले एप्लीकेशन यहाँ पर मैंने रख दिए, आप फोन को एक बार देख लीजिए। साथ ही साथ मैं आपको मेनू दिखाना चाहूंगा। मेनू के अंदर भी ये एप्लीकेशन यहाँ पर आपके सामने नजर आ रहा है, क्योंकि अगर हम इसको हाइड करेंगे तो ये छुप जाएंगे पूरी तरीके से फोन के अंदर से। एप्लीकेशन जैसे हम लोग ओपन करेंगे ना, हमारे सामने कुछ ऐसे इंटरफेस आएंगे। लेकिन बीचों बीच एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है। और अगर आप कॉल रिकॉर्डिंग सर्विस इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपके कंट्री का जो लॉ है, जो नियम है, उसको मान कर कीजिए। सबसे पहले अलाउ बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे गाइस हम लोग यहाँ पे सारे परमिशन दे देते हैं, उसके बाद ये एप्लीकेशन जो है यहाँ पर हमारा सारे के सारे परमिशन लेने के बाद ये एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से काम करते हैं। अब गाइस एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, ये डायरेक्टली ड्रॉपबॉक्स और गूगल ड्राइव के अंदर आपके रिकॉर्डिंग जितने भी फाइल्स हैं उसको अपलोड कर देते हैं। मतलब आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली जो भी चीज रिकॉर्ड होगा आपके अकाउंट के ऊपर अपलोड हो जाएंगे। ऊपर थ्री डॉट है, यहाँ पे जैसे गाइस हम लोग क्लिक करेंगे ना, यहाँ पे ये जो सर्विसेज है यहाँ पे क्लिक करके इसको एनेबल रखना है। उसके बाद यहाँ पे हमारे सामने सेटिंग्स दिखने को मिलते हैं। जैसे गाइस हम लोग सेटिंग्स के ऊपर आ जाते हैं, यहाँ पे रिकॉर्डिंग सेटिंग्स है सबसे पहले, यहाँ पे एक्टिवेट सर्विस है। और एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, यहाँ पे एक नोटिफिकेशन शो करके सेटिंग है। अगर आप चाहते हैं कि आप जब कॉल रिकॉर्ड करोगे इस जगह पे आपके नोटिफिकेशन ना आए, मतलब कोई भी चीज ना दिखाए, तो इसको आपको बंद करना होगा। साथ ही साथ मैनुअल रिकॉर्ड है, यहाँ पर जो भी नंबर चाहते हैं पर्टिकुलर उस नंबर को रिकॉर्ड कर सकते हैं। उसी के साथ बात किया जाए सेटिंग्स के ऊपर और भी ऑप्शन है, अगर आप चाहते हैं यहाँ पर स्टोरेज को बदल सकते हैं, मतलब फोन के अंदर कहीं पर भी आप रिकॉर्डिंग को सेव कर सकते हैं, हिडन फोल्डर बना सकते हैं, वो भी पॉसिबल होगा। साथ ही साथ यहाँ पे वॉल्यूम वगैरह आप लोग चेंज कर सकते हैं, अगर आपके रिकॉर्डिंग नहीं हो रहा है उस केस पर आप वॉल्यूम को चेंज करके उसको फिक्स कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगर आप गूगल ड्राइव या फिर ड्रॉपबॉक्स के ऊपर कनेक्ट करना चाहते हैं, यहाँ पे किसी भी हिस्से पर आप लोग जैसे क्लिक करोगे, यहाँ पे क्लिक करके आप लोग जो है ये वाला सेक्शन के ऊपर जाके आप अपने अकाउंट को यहाँ पे ऐड करके ये जो synchronize with Google account service इसके ऊपर क्लिक करके आप ऑटोमेटिकली सिंक्रोनाइज कर सकते हैं। ये सारे तो बात हो गई। आप यहाँ पे सिक्योरिटी के ऊपर जैसे ही जाओगे, यहाँ पे ना आपको मेन काम है, मैं आपको बताऊंगा एप्लीकेशन आपको कैसे मिलेंगे, लेकिन उससे पहले देख लीजिए एप्लीकेशन को आप लोग छुपाओगे कैसे। सबसे पहली चीज ये है, आप लोग जैसे यहाँ पे टैप करोगे ना, उसके बाद आपको एक पासकोड देना है और वो पासकोड आपको इस एप्लीकेशन को बाद में जब ओपन करना चाहोगे उस टाइम पे आपको कॉल बटन पे ऊपर जाना है एंड स्टार स्टार वो पासकोड आपको लगाना है। उसके बाद फिर से दो स्टार लगाना है, ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएंगे दोबारा, मतलब छुप जाने के बाद। अब जैसे गाइस हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे, सबसे पहला वाला पे यहाँ पे जीरो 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 हमने पासकोड लगा दिए, उसके बाद फिर से रीटाइप हमें करना होगा। अब सेकंड वाला ऑप्शन जो है यहाँ पर बता रहा है दस मिनट के बाद ये हाइड हो जाएंगे, लेकिन हम चाहते हैं इमीडिएटली, तो ये जो बटन है ना इसको हमें खींच कर एकदम आगे ले जाना है, इमीडिएटली कर दी है। अब ये जो बटन है यहाँ पे जैसे हम लोग क्लिक करेंगे ये हाइड हो जाएंगे। अब देखिए गाइस यहाँ पे हमने क्लिक कर दिए एंड यहाँ पे हमारे एप्लीकेशन अभी भी दिखा रहा है, जैसे कि आप लोगों के सामने हो रहा है और टाइम भी देख लीजिए नौ बजकर पाँच मिनट है। यहाँ पर हमने अभी तक वेट कर रहे हैं एंड आपके सामने देखिए एप्लीकेशन हाइड हो चुके हैं। अब मेनू के ऊपर जा रहे हैं, नौ बजकर पाँच मिनट है, जैसे ही इस मेनू के ऊपर आए हैं आपको कहीं पर भी वो एप्लीकेशन दिखने के लिए नहीं मिल रहे हैं। अब इजीली आप अगर किसी भी तरीके की कॉल करेंगे तो ऑटोमेटिकली वो एप्लीकेशन जो है यहाँ पर काम करने लग जाएंगे। अब देखिए एप्लीकेशन को दोबारा अगर आप ढूंढना चाहते हैं तो कॉल बटन के ऊपर आपको जाना है एंड यहाँ पे जाने के बाद आपको स्टार स्टार दबाना है, जीरो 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 जो भी पासकोड आप लोग लगाओगे और दोबारा स्टार लगाना है। अब कॉल करना है। जैसे गाइस मैंने कॉल किया, एप्लीकेशन यहाँ पे ओपन हो चुका है। अब इसी तरीके से आप लोग जो है एप्लीकेशन को ओपन कर पाओगे। अब देखिए ये जो एप्लीकेशन है ये आपको कहाँ पर मिलेंगे। सबसे पहले आपको यूट्यूब के ऊपर जाना है एंड यहाँ पे आने के बाद आपको सर्च कर लेना है H O N E S T, एक स्पेस देना है, उसके बाद S U G G E S T honest suggest. ध्यान से देख लीजिए H O N E S T, एक स्पेस दे दो, उसके बाद S U G G E S T. जैसे ही सर्च करोगे आपके सामने ये जो चैनल दिखने के लिए मिल रहा है, इस चैनल के ऊपर आपको जाना है एंड सबसे पहले यहाँ पर ये वीडियो एडेड है। देखिए इसी तरीके से इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया गया है किस तरीके से एप्लीकेशन आप लोग इंस्टॉल करोगे, क्योंकि हर वो चीज यानी प्रोवाइड करना पॉसिबल नहीं होता है यूट्यूब के नियम की वजह से। दो मिनट के लगभग वीडियो है, आप लोग चेकआउट कर लेना। एंड साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा ये जो चैनल है यहाँ पर हम टॉप से टॉप एप्लीकेशन आपके लिए ढूंढ कर निकालते हैं। मेक श्योर गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट करना ताकि इन फ्यूचर ऐसे कंटेंट मैं आपके लिए बना पाऊँ।